कि आपने अभी अगर 12th कंप्लीट करी है या आप Graduation कंप्लीट कर चुके हो या Graduation कर रहे हो, तो आपको जो मैं आगे कोर्सेज बताने वाला हूं उन कोर्सेज पर आप काम कर कर आसानी से 40 से पचास हजार रुपए मिनिमम अर्न कर सकते हो। Hello everyone, how are you all, welcome to our YouTube channel student Edusquadz. मैं Aakash सावकारे कोशिश करता हूं स्टूडेंट्स के लिए नए नए video जो आपको ऑनलाइन अर्निंग में लर्निंग के साथ में मदद करे। तो आज हम बात करेंगे most in demand computer careers in 2022। 2022 में आपको कौन सा स्ट्रीम सेलेक्ट करना है कंप्यूटर से रिलेटेड, आज इसमें हम इन डेप्थ बात करेंगे। तो सबसे पहले चलते हैं कि इस ये कोर्स कौन अडॉप्ट कर सकता है। तो मैं आपको बता दूं कि आपने अभी अगर 12th कंप्लीट करी है या आप Graduation कंप्लीट कर चुके हो या Graduation कर रहे हो, तो आपको जो मैं आगे कोर्सेज बताने वाला हूं उन कोर्सेज पर आप काम कर कर आसानी से 40 से पचास हजार रुपए मिनिमम अर्न कर सकते हो। अर्निंग के हिसाब से ये जो आपको बता रहा हूं स्ट्रीम बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए, सबसे पहले आपको समझना होगा कि अगर आप 12th क्लास में हैं तो आपका थोड़ा बहुत इंटरेस्ट तो कंप्यूटर में होना ही चाहिए, या फिर अगर आप Graduation कर चुके हैं तो भी अगर आपको बेसिक कंप्यूटर का नॉलेज है और थोड़ा बहुत इंटरेस्ट है कि हाँ मुझे कंप्यूटर से रिलेटेड काम कर सकता हूं, तो आप कर सकते हो। और अगर आपके पास में किसी पर्टिकुलर कंप्यूटर डोमेन को लेके स्किल सेट है तो वो डेफिनेटली वो कोर्स भी आपके इस video में कवर हो जाएंगे कि आप किस डायरेक्शन पे जाना चाहिए। आगे बढ़ते हैं तो मैं आपको इस video में दो चीजें बताने वाला हूं कि कुछ कोर्सेज ऐसे होंगे जो लॉन्ग टर्म कोर्सेज होंगे, लंबे कोर्स होंगे जिनकी ड्यूरेशन ज्यादा होगी, और कुछ कोर्स ऐसे होंगे शॉर्ट टर्म, महीने, दो महीने, तीन महीने में आप उससे लर्न करके अर्निंग कर सकते हो आसानी से। No doubt long term earning ज्यादा देंगे, बट शॉर्ट टर्म आपको अर्निंग कम देंगे, पर आपको इंस्टेंट अर्निंग मिलेगी। ऐसा नहीं है, इसमें एक्सपीरियंस, शॉर्ट टर्म कोर्सेज में एक्सपीरियंस होने के बाद में भी लॉन्ग टर्म और शॉर्ट टर्म दोनों बराबर हो जाते हैं। तो चलिए सबसे पहले समझते हैं लॉन्ग टर्म कोर्स कौन कौन से होंगे। तो 12th के बाद में अगर आप सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग की डोमेन में जाना, जाना चाहोगे तो ये बहुत अच्छा है, क्योंकि मैं खुद एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर हूं, तो मैं समझ सकता हूं कि इंजीनियरिंग करके आपके पास में इतने वास्ट रीजन मिल जाते हैं, इतनी सारी चीजें मिल जाती है कि आपकी जॉब पक्की होती है। ये कहने की बात है कि आप बहुत अच्छे से कॉलेज से करोगे तो ही सक्सेसफुल होंगे। मेरा ये मानना है अगर आपका कंप्यूटर में इंटरेस्ट है और आप एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर बन गए हो, आपने आपके सब्जेक्ट को भी आसानी से अच्छे से पढ़ा है, तो कहीं ना कहीं तो आप अच्छा काम कर ही लोगे। तो सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग के लिए आपको 12th के बाद में इंजीनियरिंग कॉलेज में अप्लाई कर सकते हो। और सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग फील्ड बहुत ही वास्ट है, बहुत ज़्यादा In Demand है 2022 में, या इसकी डिमांड कभी खत्म हो ही नहीं सकती क्योंकि ऑनलाइन इरा आ चुका है। तो सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग एक बहुत एवरग्रीन ब्रांच है।
अब हम बात करते हैं कि अगर आप ग्रेजुएशन के साथ में या कुछ करना चाहते हो तो आप एक लॉन्ग टर्म एक साल का कोर्स होता है, ये छह महीने का भी कोर्स होता है, आप जावा डेवलपमेंट कर सकते हो। ये लैंग्वेज बहुत डिमांड है, इस लैंग्वेज में बहुत सारा काम इंटरनेशनली भी मिलता है। तो आप एज अ फ्रीलांसर भी अगर आप एक बेसिकली आप जावा पढ़ना स्टार्ट करो, खुद से भी पढ़ सकते हो या किसी कोचिंग में जाकर आप जा, जावा से लर्निंग स्टार्ट कर सकते हो, तो ये प्रोग्रामिंग लैंग्वेज नो डाउट आपको बहुत बड़ा वास्ट स्कोप देगी। बहुत फेमस, बहुत ज्यादा यूटिलाइज होने वाली प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है। data scientist एक ऐसी प्रोफाइल है, अगर इससे रिलेटेड बहुत सारे आपको कोर्स मिल जाएंगे, मैं कुछ आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दे दूंगा जिसके थ्रू आप data scientist के कोर्सेज के अप्रोच कर सकते हो। बेसिकली data scientist एक ऐसी जॉब हो चुकी है कि अब लोगों के पास बहुत सारा डाटा है, हमारे पास बहुत सारा डाटा है, इस डाटा को प्रॉपर तरीके से एनालिसिस करके क्या आउटकम निकालना है, ये जॉब है data scientist की। ये प्रोफाइल बड़ी इंटरेस्टिंग है। देखिए सम, समझने वाली बात है, गूगल की एक, हम एक छोटा सा गूगल का एग्जांपल लेते हैं। गूगल पर एक सर्च पे करोड़ों चीजें हैं। जैसे आपने सर्च करा how to cook biryani, और इस पे हजारों लाखों करोड़ों ब्लॉग्स मिल जाएंगे, वीडियोस मिल जाएंगे। उसमें से सही डाटा को लेकर आना, सही वेल डिफाइंड डाटा को लेकर आना, ये चीज है, ये ब्यूटी है data scientist की। तो वैसे ही data scientist की रिक्वायरमेंट हर जगह पर, हर डोमेन में है, तो ये भी एक एवरग्रीन ब्रांच है। अब आते हैं web development पे। देखिए आज का टाइम आ चुका है वेबसाइट बेस्ड, एप्लीकेशन बेस्ड। तो आप फ्रंट एंड डेवलपर के लिए आप कोई भी लैंग्वेज सीखो, web development आपको हमेशा एवरग्रीन ब्रांच में ही आएगा, क्योंकि इसकी need all over the world बहुत ज्यादा बढ़ चुकी है। ऑनलाइन का एरा है, तो कंप्यूटर में web development की जॉब तो ऐसी जॉब हो चुकी है, इसकी नीड हर तीसरे इंसान को है, आज हर तीसरे बिजनेस को है। ये माना जाता है कि अगर आपका बिजनेस वेब पे नहीं है तो काइंड ऑफ डिजिटल भाषा में उसे डेड ही समझा जाएगा, क्योंकि जिसकी डिजिटली प्रेजेंस नहीं, वो बिजनेस मेरे ख्याल से डिजिटली वर्क करेगा ही नहीं। तो ये हर वेबसाइट, आप जितनी वेबसाइट देखते हो, ये फ्रंट एंड जो डिसाइड किया, डिजाइन किया जाता है, डेवलप किया जाता है, वो वेब डेवलप के डेवलपर के थ्रू ही किया जाता है। इवन आप यूट्यूब पे जो वीडियो देख रहे हो, इसका जो यूआई लुक एंड फील देख रहे हो, ये सारा का सारा किसी वेब डेवलपर ने वेब डेवलपर ने ही डिजाइन किया है। तो ये भी बहुत इंटरेस्टिंग और मजा आता है इस काम को करने में, लिटरली मजा आता है जब आप डिजाइनिंग से प्ले कर सकते हो, राइट। आगे बढ़ते हैं, अब हम चलते हैं short term short term work के लिए। मतलब अभी आप एक स्टूडेंट हो, ग्रेजुएशन में हो या कहीं पर भी हो, और आप चाहते हो कि यार मुझे कुछ चार पांच महीने काम करूं और मेरे को जॉब मिल जाए, तो मैं आपको बता दूं पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन को प्रॉपर थॉरली स्टडी करना और कैनवा में डिजाइन सीखना, ये दो चीजें अगर आप बहुत अच्छे से करोगे ना तो आपके पास में एक बहुत अच्छी फील्ड मिल जाएगी। क्योंकि पावर पॉइंट की नीड एजुकेशन डोमेन में, ऑफिशियल डोमेन में बहुत वास्ट है। कैनवा एक डिजाइनिंग प्लेटफॉर्म है, हर तीसरा आदमी आजकल यूट्यूब पे वीडियो बनाने की सोच रहा है, हालांकि बना नहीं रहा, बट आप ये सोच सकते हो कि ऑनलाइन प्रेजेंस में पावर पॉइंट की नीड बहुत हो चुकी है। ऐसे बहुत कम लोग हैं जो पावर पॉइंट एक्सपर्ट है और पावर पॉइंट में लोगों को सर्विस प्रोवाइड करते हैं। तो अगर आप अपनी एक्सपर्टीज पावर पॉइंट जैसे सॉफ्टवेयर या कैनवा जैसे सॉफ्टवेयर में लेके आते हो तो डेफिनेटली ये आपको आपकी प्रोफाइल का एक एड ऑन वेक्टर ही मिलेगा। बहुत ईजी है, दो तीन महीने के अंदर सीखो और काम चालू कर लो। इसके अलावा मैं आपको ये आउट ऑफ द बॉक्स है इंग्लिश इंग्लिश स्पीकिंग को लेके। देखिए, जब आपकी इंग्लिश में कमांड होती है तो कंटेंट राइटिंग कंटेंट राइटिंग की बात कर ले, ब्लॉगिंग की बात कर ले, स्क्रिप्ट राइटिंग की बात कर ले, सबटाइटल राइटिंग की बात कर ले, तो इसीलिए मैं बोल रहा हूँ कि अगर आपने एक इंग्लिश स्पीकिंग कोर्स नहीं बोल रहा हूँ स्पेसिफिकली, ये लिखा हुआ है ऐसा, बट आप अगर आपकी इंग्लिश अच्छी है और आप उसको और अच्छा करना चाहते हो तो डिजिटल एरा कंप्यूटर जॉब में बहुत सारी ऑप्शन अपॉर्चुनिटीज है। जैसे सबटाइटल राइटिंग करने का ऑप्शन आपको मिल जाएगा यूट्यूब पे, आप ब्लॉग लिख सकते हो, स्क्रिप्ट राइटिंग कर सकते हो। इवन अगर आपकी इंग्लिश अच्छी है और आप मेरा वीडियो देख रहे हो और आप चाहते हो कि आप मेरे वीडियो की जैसी स्क्रिप्ट लिख सकते हो, तो आप मुझे कमेंट करके बताइएगा, मैं आपको जॉब दे सकता हूँ उस फील्ड से रिलेटेड। तो, तो ये है इंपॉर्टेंस, इंग्लिश अच्छी होने के बहुत सारे फायदे हैं, तो इसलिए मैंने इसको इसमें एड ऑन किया हुआ है। अब देखिए कंप्यूटर जॉब की बात चल रही है और हम टेली को कैसे भूल सकते हैं। टेली एक अकाउंट का एक सॉफ्टवेयर होता है, अकाउंटिंग का एक सॉफ्टवेयर होता है, तो उस सॉफ्टवेयर को सीखना भी काफी इजी होता है। इजीली आप उसको दो से तीन महीने में सीख लेते हो। अगर आपके इसमें इंटरेस्ट बन जाता है तो डेफिनेटली इसकी जॉब भी बहुत इजीली अवेलेबल हो। किसी भी जॉब पोर्टल पे आप सर्च करोगे तो टेली की जॉब आपको भरमार मिलेगी। हर कंपनी में टेली यूजर्स की जरूरत होती है। और अब मुझे लगता है कि ये जो है फाइनेस्ट एडवांस एक्सेल, यार जहाँ हम बात करें डाटा की तो डाटा मैनेजमेंट करने के लिए सॉफ्टवेयर की नीड होती है और डाटा भरमार है। सॉफ्टवेयर मैनेज करके अगर आप सही तरीके से एडवांस लेवल में एक्सेल सीखते हो तो इतना फ्रीलांस ऑप्शन आपके सामने, इतनी फ्रीलांस जॉब आपके साथ में है कि आप इस पर बहुत प्रॉपरली अप्लाई कर सकते हो। तो अगर आपको लगता है कि देखिए एक्सेल सिर्फ डाटा स्टोर करने से रिलेटेड नहीं है, एक्सेल में बहुत सारी चीजें हो सकती है। एक्सेल में इटसेल्फ अपने आप में एक प्रोग्रामिंग होती है, बहुत सारे लॉजिक्स होते हैं। आप धीरे धीरे अगर एक्सेल, पावर पॉइंट और वर्ड ऐसे सॉफ्टवेयर को पूरी तरीके से अडॉप्ट करोगे ना, इसमें भी आप बहुत अच्छी एक्सपर्टीज कर सकते हो। एक्सेल अगर आप एक्सपर्ट बन गए तो आप एक्सेल से रिलेटेड यूट्यूब चैनल खोल दो, वो भी सक्सेस है, क्योंकि एक्सेल की नीड मार्केट में बहुत ज्यादा है, हर किसी को एक्सेल सीखना है। अब कंप्यूटर रिलेटेड जॉब से फिर मैं एक बार डोमेन से हटूँगा, सेल्स, बेचना कैसे है, चीजों को बेचना कैसे है, सेल्स की रिलेटेड जॉब है। ये जॉब अगर आपने कहीं इंटर्नशिप के थ्रू भी अपनी सेल्स मार्केटिंग वाले काम में शुरुआत करी तो डेफिनेटली आपको बहुत अच्छा स्कोप मिलता है। सेल्स से मेरा मतलब सिंपल सा ये है कि ऑनलाइन को बिजनेस, आर्ट ऑफ सेलिंग, ये सीखना होगा आपको। ये आप सीखोगे ना तो आपको इजीली कहीं पर भी जॉब मिल सकती है, कहीं पर भी इंटर्नशिप मिल सकती है। इसके लिए कहीं किसी डिग्री की जरूरत नहीं है, किसी एक बस जरूरत है तो आपके एक्सपीरियंस की, आपका जो आप किस तरीके से सेल्स में इन्वॉल्व होते हो। तो सेल्स से रिलेटेड जॉब के लिए आपके पास में इंटर्नशिप्स ऑप्शन होते हैं।
ये कंप्यूटर जॉब से थोड़ा अलग है, पर मेरे को लगा कि यहाँ पे कुछ चीजों को एड ऑन करना है तो मैंने एड ऑन कर दिया है। अब आते हैं हम लोग evergreen field digital marketing. Digital marketing अपने आप में एक वास्ट है। Instagram, Facebook, YouTube, Twitter, LinkedIn, ये सारे प्लेटफॉर्म पर अपनी एक छोटी सी एक्सपर्टीज भी बहुत कुछ आपको जॉब दिला सकती है। तो डिजिटल मार्केटिंग ऐसा डोमेन है कि अगर आपको यूट्यूब एसईओ भी आता है तो आपको इंडिपेंडेंट जॉब मिल जाती है। डिजिटल मार्केटिंग भी अपने आप में एक दुनिया है, इसने नए नए लोगों को बड़ा नाम दिया है। तो डिजिटल मार्केटिंग एक ऐसी फील्ड है जिसको मैंने सबसे आखिरी में रखा है, पर मेरा यह मानना है कि सबसे टॉप पे होनी चाहिए। किसी इंजीनियरिंग से कम नहीं, किसी data scientist से कम नहीं, किसी डेवलपर से कम नहीं। डिजिटल मार्केटिंग एक evergreen best 100% secured field है, क्योंकि आज के टाइम पे हर बिजनेस को, हर पर्सन को, हर इन्फ्लुएंसर को अपनी प्रेजेंस क्रिएट करना है तो वो आता है डिजिटल प्लेटफॉर्म पर। और डिजिटल प्लेटफॉर्म को ग्रो करने के लिए जरूरत पड़ती है डिजिटल मार्केटिंग की। तो आपको अगर इस समय, मैंने आखिरी में भी इसलिए रखा है कि इस पॉइंट पर जो स्टूडेंट आएंगे और इतने आखिरी तक देखेंगे तो उन्हें सच में वैल्यू मिलना चाहिए, इसलिए मैंने इस फील्ड को आखिरी में रखा है। इसको सीखने के लिए कोई कोचिंग इंस्टीट्यूट की जरूरत नहीं होती। Instagram पे सीखना, Instagram पे प्रोफाइल बनाओ, Instagram पे प्रोफाइल ग्रो करो, यूट्यूब पे सीखना, खुद का यूट्यूब पे वीडियो बनाओ, यूट्यूब पे एसईओ करो, खुद सीखो। ये खुद से सीखने वाली फील्ड है जो खुद से बहुत अच्छे से सीखी जा सकती है। हाँ, आपको कोई कोचिंग नहीं दे सकता, पर आपको कोई गाइड कर सकता है, इसीलिए कोचिंग लीजिएगा। तो डिजिटल मार्केटिंग की कोई सिंपल से बहुत सारे कोर्स है, ठोक बजा के देखिएगा, रिव्यू रेटिंग सब कुछ देखिएगा, और डिजिटल मार्केटिंग का कोई एक कोर्स लेना चाहो तो आप ले सकते हो। उसके बाद में आप अपने करियर को बहुत अच्छा बना सकते हो। देखिए दोस्तों, कंप्यूटर से रिलेटेड जॉब कभी कम नहीं होगी, सीधे सीधे बढ़ती ही जाएगी। इसीलिए इनमें से कोई भी फील्ड को आप सिक्योर करते हो, सिलेक्ट करते हो, तो बेशक आप निडर होके करिएगा, क्योंकि ये सारी चीजें ये कभी भी आने वाले चेंज, आने वाले सालों में चेंजेस आएंगे, चेंजेस आने के सॉफ्टवेयर अपडेट होंगे, आपको थोड़ा अपडेट होना पड़ेगा, आपको लगातार पढ़ते रहना पड़ेगा, आपकी जॉब हमेशा प्रॉपरली सिक्योर रहेगी। तो आशा करता हूं आपने इस video को आखिरी तक देखा होगा। Thank you so much for watching. अगर आपको इससे रिलेटेड कोई भी डाउट है तो मुझे कमेंट करके बताइएगा, और don't forget to subscribe my channel, क्योंकि मैं ऐसे video आपके लिए हमेशा लाते रहूंगा। कमेंट सेक्शन में आप मुझे ये बताइएगा कि आप किस जॉब के लिए अप्लाई करने वाले हो या किस जॉब में इंटरेस्टेड हो। Thank you so much for watching.